Hello friends, welcome to Tech Exam YouTube channel. Friends, URSC ISRO का डिटेल नोटिफिकेशन आ चुका है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी यहाँ पर आउट हुई है। इसका फॉर्म जो है वो 10 फरवरी से आपका फिलअप होना स्टार्ट हो जाएगा। सारा कुछ हम इसमें वीडियो में बात करने वाले हैं, कितना फीस रहने वाला है, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितनी पोस्ट है। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। देखिए यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर देखने को मिल जाता है, आप यहाँ पर देख देख सकते हो U R S C I S T R S C zero one दो हज़ार चौबीस। ठीक है, यहाँ पर सभी में पोस्ट निकली है, ड्राइवर हो, ड्राफ्टमैन हो, यहाँ पर टेक्नीशियन हो, साइंटिस्ट हो, सभी के लिए पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। तो हम चलते हैं पोस्ट वाइज, यहाँ पर देखते हैं किसको कितनी पोस्ट यहाँ पर मिलने वाली हैं। तो यहाँ पर देखिए, ज़्यादातर इस चैनल पर अपने आईटीआई स्टूडेंट हैं तो उनके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। और जो भी मटेरियल साइंस वगैरह के अगर आप देख रहे हो यहाँ पर, तो मैथमेटिक्स से यहाँ पर आप पोस्ट देख सकते हो। मैं धीरे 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 करके नोटिफिकेशन को स्क्रॉल कर रहा हूँ। ठीक है, यहाँ से आ जाते हैं आप आईटीआई वालों के लिए टेक्नीशियन बी की पोस्ट। देखिए यहाँ पर टेक्नीशियन बी, तो यहाँ पर electronic mechanic, technician power, electronic system और यहाँ पर मैकेनिक कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक एप्लियंस और यहाँ पर मैकेनिक इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स, ये सारी ट्रेड मिलाकर यहाँ पर इनके लिए 63 पोस्ट है। ठीक है, इनके लिए एस सी के लिए 9 है, एस टी के लिए 5, ई डब्ल्यू एस के 5 है। तो यहाँ पर 63 पोस्ट निकालेगी, 4 से 5 ट्रेड है यहाँ पर। और इसकी जो एसेंशियल मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो टेंथ पास और IT पास आपको होनी चाहिए इन सारी ट्रेड से, तो आप इस टेक्नीशियन बी के लिए एलिजिबल हो। ठीक है, इलेक्ट्रीशियन की यहाँ पर देख सकते हो नीचे 13 पोस्ट हैं, अलग से निकाली गई हैं। यहाँ पर अनरिजर्व में 5 है, ओबीसी में 3 है, एससी में 3 है, ईडब्ल्यूएस में 2 है। और यहाँ पर आप नीचे एक बात और लिखा है, यहाँ पर देख सकते हो कि सभी पोस्ट में लिखा है यहाँ पर आउट ऑफ 13 यानी जितनी वैकेंसी है यहाँ पर 2 unreserved, 1 OBC and 1 SC vacancies are identified for MCF Hassan. Out of 13 vacancy यहाँ पर वैकेंसी आइडेंटिटी और I S T R A C Bengaluru यहाँ पर, और U R S C vacancy zero one backlog vacancy reserve for P W D category के लिए यहाँ पर इनके लिए रिजर्व वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है, एक एक या दो दो। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर भी आपके लिए 10 पास और IT पास होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से, तो आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर ट्रेड आपको देखने को मिलती है फोटोग्राफी डिजिटल, और नेक्स्ट यहाँ पर फिटर। यहाँ पर आपका पोस्ट कोड है, फॉर्म फिलअप करते वक्त आपका पोस्ट कोड आपको डालना पड़ेगा, तो यहाँ नोटिफिकेशन में देख लेना। ठीक है, पोस्ट कोड फिटर का 008 है। यहाँ पर 17 वैकेंसी आई है, जो कि काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। ठीक है, 17 वैकेंसी यहाँ पर अनरिजर्व में 6 है, ओबीसी में 7 है। ठीक है, ओबीसी में 7 वैकेंसी, एससी में 2, एसटी में 1, ईडब्ल्यूएस 1 वैकेंसी है। ठीक है, यहाँ पर आपको टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए फिटर से, आप इसके लिए एलिजिबल हो। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हो प्लम्बर के लिए है, फिर यहाँ पर है रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशन के लिए, यानी कि आर ए सी ट्रेड जो होती है उसके लिए इलेवन वैकेंसी है। टर्नर के लिए दो वैकेंसी निकाली गई, काफ़ी कम है, फिर भी ठीक है टर्नर के लिए। कारपेंटर के लिए तीन वैकेंसी है, मोटर मैकेनिक व्हीकल के लिए दो वैकेंसी है, मशीनिस्ट के लिए पाँच वैकेंसी, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। और वेल्डर के लिए भी यहाँ पर दो वैकेंसी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर I hope कि आपको अपनी ट्रेड की जितनी वैकेंसी है वो जानकारी मिल गई होगी। और यहाँ पर देख सकते हो ड्राफ्टमैन मैकेनिकल, यहाँ पर देखिएगा ड्राफ्टमैन मैकेनिकल के लिए ग्यारह वैकेंसी है। यहाँ पर आपके लिए क्या दस पास होना चाहिए, आईटीआई होना चाहिए ड्राफ्टमैन मैकेनिकल से ट्रेड से, ठीक है। और यहाँ पर ड्राफ्टमैन सिविल से आपका आईटीआई एनटीसी होना चाहिए यहाँ पर ड्राफ्टमैन सिविल से, तो इसके लिए आप एलिजिबल हो, पाँच वैकेंसी है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए है अट्ठाईस वैकेंसी, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। अगर आपने फर्स्ट क्लास डिप्लोमा इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रखा है तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, टेक्निकल असिस्टेंट पोस्ट है, ठीक है। कंप्यूटर साइंस में भी अगर आपका डिप्लोमा है तो यहाँ पर देखिए छः वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल से पाँच है, सिविल से चार, मैकेनिकल से बारह वैकेंसी निकाली गई। जिसने भी मैकेनिकल से डिप्लोमा किया है उनके लिए यहाँ पर बारह वैकेंसी, बारह पोस्ट निकाली गई हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा और भी यहाँ पर है साइंटिस्ट, साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए यहाँ पर है केमिस्ट्री की दो, फिजिक्स की दो, एनिमेशन की दो, यहाँ पर मैथमेटिक्स की दो, लाइब्रेरी असिस्टेंट की एक वैकेंसी है। नेक्स्ट यहाँ पर आप देखो कुक की और फायरमैन की भी है यहाँ पर, ठीक है। तो कुक की अगर आप इसमें चार वैकेंसी है, फॉर्म भरना चाहते हो तो आपके पास टेंथ प्लस पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, similar capacity as cook in a well established hotel या कैंटीन कहीं से आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। फायरमैन में भी यहाँ पर टेंथ पास should से satisfied the prescribed physical fitness standard and यहाँ पर आप टेंथ पास हो तो यहाँ पर तीन वैकेंसी फायरमैन में आप भर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखोगे लाइट व्हीकल ड्राइवर की वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है। इसमें आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, टेंथ पास होना चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो आप यहाँ पर छः पोस्ट हैं लाइट व्हीकल के लिए और यहाँ पर हैवी व्हीकल के लिए भी दो पोस्ट है, ठीक है। टेंथ पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, यहाँ पर पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। I hope कि आपको वैकेंसी के बारे में कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। अब हम बात करते यहाँ पर करते हैं फीस के बारे में एंड यहाँ पर फॉर्म को फिलअप कैसे करना है। अगर आप सैलरी की बात करोगे तो यहाँ पर सैलरी तो ISRO में काफ़ी अच्छी मिलती है, देख भी सकते हो। साइंटिफिक इंजीनियर के लिए लेवल टेन की सैलरी छप्पन हज़ार सौ और यहाँ पर एससी के लिए भी यहाँ पर देखिए दोनों साइंटिफिक इंजीनियर के लिए छप्पन हज़ार सौ लेवल टेन की लेवल टेन की पे लेवल यहाँ पर देखने को मिलता है। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए भी यहाँ पर लेवल सेवन का वेतन मिलता है, चवालीस हज़ार नौ सौ बेसिक बनता है। और यहाँ पर लाइब्रेरी असिस्टेंट के लिए भी लेवल सेवन का वेतन मिलता है। टेक्नीशियन बी के लिए लेवल थ्री का वेतन मिलता है, इक्कीस हज़ार सात सौ इसका बेसिक बनता है। अलाउंस वलाउंस मिला के थर्टी फाइव के अराउंड इसकी सैलरी बनती है, थर्टी फोर या थर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड इसकी सैलरी बन जाती है। फायरमैन के लिए भी लेवल टू का लेवल टू का पेमेंट मिलेगा उन्नीस हज़ार नौ सौ इस पर इस पर बेसिक रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आपको फॉर्म कैसे भरना है। तो इनका ऑफिशियल वेबसाइट है ISRO dot G O V dot in, U R S C dot G O V dot in पर जाके दस फरवरी यानी कल से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। एक मार्च तक आपका फॉर्म यहाँ पर फिलअप होगा, तो एक मार्च से पहले पहले अपने फॉर्म को भर लेना। और यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा आपका मैं बता देता हूँ, आपकी फ़ीस कितनी लगेगी वो भी मैं आपके लिए बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट सबसे पहले देख लीजिएगा, recent colour passport size photograph not older than six month, JPG में होना चाहिए फॉर्मेट में, उसका साइज होना चाहिए पचास के बी सौ के बी के बीच में, सिग्नेचर होना चाहिए पचास के बी सौ के बी के बीच में। डॉक्यूमेंट पहले आप साइज बनाकर रख लीजिए फॉर्म भरने से पहले, ताकि आपको अपलोड करने में आसानी हो, जल्दी इस फॉर्म भर जाए, कोई दिक्कत ना हो। और आपका जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो एक्सपीरियंस है वो सर्टिफिकेट होना चाहिए, सारे के सारे सौ के बी से कम के होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर फीस की बात करें तो फीस अगर आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर आप साइंटिफिक इंजीनियर का एससी का यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट या साइंटिफिक असिस्टेंट का फॉर्म भरते हो तो आपके लिए सात सौ पचास फ़ी पेमेंट करनी पड़ेगी, जिसमें से आपकी ढाई सौ नॉट रिफंडेबल है, पाँच सौ रिफंड हो जाएगी रिटर्न टेस्ट देने के बाद। अगर आप टेक्नीशियन बी या ड्राफ्टमैन का फॉर्म भरते हो तो आपको पाँच सौ फीस लगेगी, और वास्तव में सौ फीस है लेकिन पाँच सौ फीस लगने वाली अभी आपके चार सौ रुपये रिफंड हो जाएंगे रिटर्न टेस्ट के बाद, ठीक है। यहाँ पर आपका payment refund of application fee यहाँ पर देख सकते हो, सारा कुछ लिखा हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं तो नेक्स्ट यहाँ पर और देखने को कुछ है नहीं। यहाँ पर रिटर्न टेस्ट के बारे में बताया गया है। यहाँ पर इसका सिलेबस देख लेते हैं एक बार। पैटर्न एग्जाम टेक्नीशियन बी और ड्राफ्टमैन का यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट साइंटिफिक असिस्टेंट यहाँ पर देख लीजिए सिलेबस बहुत अच्छा रहता है इसका, यू आर का, URSC का, ISRO का जो यूनिट है। यहाँ पर देखेंगे आप तो इसका पूरा पूरा टेक्निकल आता है, इसमें अस्सी क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ घंटे का टाइम रहेगा, ठीक है। वन बाई थर्ड की आपकी माइनस मार्किंग रहने वाली है। और यहाँ पर qualifying nature to be skill test आपका क्वालिफाइंग नेचर रहता है जो सौ नंबर का रहता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए पास क्राइटेरिया यहाँ पर है, अस्सी में से बत्तीस मार्क अगर लाते हो तो पास हो जाओगे आप, और स्किल टेस्ट में आपको सौ में से पचास नंबर लाने पड़ेंगे। और अगर आपकी रिजर्व कैटेगरी है तो अस्सी में से चौबीस मार्क पासिंग कैट जो पासिंग मार्क है, और स्किल टेस्ट में चालीस है। तो यहाँ पर पासिंग मार्क है लेकिन मेरिट तो आपकी हाई बनती है, जितना आपका रिटर्न टेस्ट में अच्छा स्कोर होगा मेरिट तो उसी बनती है, पासिंग मार्क तो तब काम आता है जब वैकेंसी ज़्यादा हो और स्टूडेंट कम हो, तो पासिंग मार्क पर ही आपका सिलेक्शन हो जाता है। अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आप यहाँ पर मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा कि फॉर्म फिलअप कैसे करना है, ठीक है। तो आई होप आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। और यहाँ पर चैनल पर ISRO की तैयारी भी अच्छे से कराई जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thanks for watching and bye bye.